नमस्कार आप देख रहें प्रगती मीडिया राजिस्तान बाडमेर जिले में एक नीम के पेड़ में तीन दिन से लगातार आग जल रही है जो की आग बुझाने में विफल है दमकल सहकर्मी बोडवाग ग्राम पंचायत के एक खेत में नीम के पेड़ से तीन दिन से आग जली हुई है ग्रामीडो ने बताया कि नीम के पेड़ के तने में तीन दिन से आग की लप्टे निकल रही है ग्रामीडो ने आग बुझाने किया काफी प्रियास भी किया लेकिन आग नहीं बुझी ग्रामीडो ने फिर इसकी सूचना वायतु पुलिस को दी पुलिस ने मौके पर पहुचकर मौका मुआयना करने के बाद फायर ब्रिगेट को सूचना दी बाड़ मेर में आई फायर ब्रिगेट के करमचारियों द्वारा काफी मसकत करने के बाद भी आग नहीं बुझ रही है और वे विफल रहे आग लगने के कारणों का पता नहीं चल पाया है अब आगे की इस वीडियो में देख सकते हैं धन्यवाद उन्स तरहाराँ है है अबила अका अचली के दो है अचली को है अचली को सने के बाद़ के कि बाद़ी है कर अ से कि बाद़ uniform के फा यges वा ब कर दो को सी को बाद़ गता शे है कि आ आग locked ये उन्स बाद़ मल Crash अबटोकर नहानी है पर उलिया को कपू लटका